अगर हमारी गूगल फॉटोज हैक हो जाए , तो कैसे उस हैकर की एकसेस को रिमूव कर सकते है साथ्य ये भी सिखेंगे कि आप कैसे पता लगा सकते कि आपकी गूगल फोटोज है или हैक नई है फ्रेंट्स कई बार होता कि हमारी गूगल फोटोज को कोई हैक कर लेता है अपना email ID डाल देता है और आपकी गूगल फोटोज पे जो भी फोटो और वीडियो है वो अपने फोन में चुपके से देखते रहता है आपको पता भी नहीं चलता है तो अगर आपको लगता है कि कह ही आपका गूगल फोटोज है या फिर हैक नहीं है या फिर हैक है तो कैसे उस हैकर की एकस्स को रिमूब करेंगे इसके लिए फ्रेंट्स यहां से हम ओपन करते हैं अपने फोटोज एप को फ्रेंट्स यहां पे अगर आपका गूगल फोटोज अपडेटेड होगा तो यह यहां पर इस तरह से sharing वाला option आएगा यहां पर आप sharing वाले option पर एक क्लिक कर सकते हैं अगर आपका Google photos updated नहीं होगा तो फिर यहां पर आप क्लिक कीज़ेगा इस corner पर और यहां पर एक क्लिक कर देने के बाद यहां पर आपको एक option मिलेका photo settings तो आप simply photo settings पर एक क्लिक तो देखिए यहां पर एक आपको option मिल जाता है sharing का partner sharing यहां पर यह जो email ID है यहां पर यही email ID पर आपकी सारी Google photos की photo और विडियो automatic backup फोरा है और इस email ID वाले इंसान आपकी सारी photo और विडियो को देख रहा होगा तो यहां पर अगर आपके phone में इस तरह से हैं तो आप simply यहां पर क्लिक कीज़ेगा यहां पर फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि आपकी Google photos की यह क्या-क्या access कर रहा है तो यहां पर इस email ID वा ID वाले इहसान access कर रहा है तो यहां पर अगर आप hacker की access को remove करना चाहते हैं तो यहां पर आपको दो option मिल जाता है पहला option के अगर बात करें तो यहां पर आप क्लिक कीज़ेगा इस तीम बिंदू पर देन यहां पर आप क्लिक कीज़ेगा अस्टोप शेरिंग यूरूप फो अगर आप जानना चाहते हैं कि आपकी गूगल फोटोज हैक है या फिर हैक नहीं है तो यहां पर आप जैसे ही क्लिक कीज़ेगा sharing पर तो यहां पर कुछ इस तरह का interface आएगा और यहां पर यह जो share with partner वाला option है यहां पर यह नहीं आएगा अगर hack रहेगा तो जैसे कि यहा यहां पर get started का option आ रहा है और यहां पर क्या करता है कोई कि आपकी phone चुके से लेकत और यहां पर आपना email ID डाल देता है और उसके बाद आपकी Google photos की सभी photo को access करने लगता है तो friends अगर इस तरह से आपके phone में यहां पर कोई email ID सोख कर रहा है तो आप उसे यहां से remove कर सकते ह हैं उमीद करता है छोटी से वड़ाप के काम को भी आपके help हो लोगी अगर वोडियो अच्छे लगी तीसे like कीजिए share कीजिए अपना दुस्तों वाट से facebook गुरूप में और एसे simple simple वोडियो में अपने चैनल प्लिक के आता रहा तो तो आप मारे चैनल को जोरू सब्सक्र